तो बाबा ने बोला है कि मैं कौन? आत्मा है ना, शरीर तो नहीं है। तो अगर देही अभिमानी बन मैं आत्मा हूँ, इस स्मृति से मैं शब्द यूज करते हैं तो राइट है। हम्म, तो राइट है। लेकिन मैं शब्द बॉडी कॉन्शियस के रूप में अगर यूज करते हैं तो रॉन्ग है। As a person, many of us are still trying to be aware. I, the person, am awareness. <laughs> Hmm? अभी भी कई प्रैक्टिस ये चल रही है। हाँ हाँ, तो अभी क्या करना है? I, the awareness, person is an experience in me. अभी एक मिनट, हिंदी में बोलते हैं। अभी क्या प्रैक्टिस चल रही है कि मैं पर्सन अवेयरनेस हूँ। हम्म, और अब करना क्या है? मैं अवेयरनेस जिसके अंदर पर्सन का एक्सपीरियंस चल रहा है। फर्क दोनों में दिन रात का ऑपोजिट्स हैं, ऑपोजिट्स हैं। मैं टाइनी पॉइंट, मैं टाइनी पॉइंट, मेरे अंदर ये एक्सपीरियंस चल रहा है पर्सन का। हाँ, ये पर्सन मैं नहीं हूँ जिसके अंदर अवेयरनेस का एक्सपीरियंस चल रहा है। नो नो नो, <laughs> मैं अवेयरनेस जिसके अंदर पर्सन का एक्सपीरियंस चल रहा है। हम्म, व्हाट इज द डिफरेंस आपकी प्रैक्टिस में, आत्मा के देखने में? प्रैक्टिस शब्द नहीं आएगा फिर, आत्मा के देखने में क्या फर्क होगा? हम्म, देखने में क्या फर्क होगा? मैं आत्मा अवेयरनेस जिसके अंदर एक पर्सन के एक्सपीरियंसेस चल रहे हैं, या मैं पर्सन में अवेयरनेस हूँ? <laughs> क्या फर्क है? मैं पर्सन अवेयरनेस हूँ, स्ट्रगल, कांस्टेंट दुख, बनना है, अभी तक फील हो नहीं रहा है। कैसे फील करूँ बाबा को, कैसे फील करूँ अपने सत्य को? मुझे बाबा से बहुत प्यार है पर मुझे बाबा फील होता नहीं है।
एक है देखना, एक है बनना, समझ में नहीं आया। देखना, नो, एक है मैं हूँ, मैं आत्मा हूँ जिसके अंदर ये बॉडी की सेंसेशंस का पार्ट है, माइंड के फ्लक्चुएशंस का पार्ट चल रहा है, मेरे अंदर बॉडी के थ्रू ये कहानी चल रही है। तो मुझे मेरी स्मृति कौन सी रहेगी, मैं कौन की या मेरे अंदर जो है उसकी? हम्म, तो जो मैं कौन है, मैं आत्मा जो हूँ, उसके अंदर ये जो अनुभव चल रहा है, ये टाइम चेंज कहानी ये सब मेरे अंदर है। पर मैं कौन अभी भी, अब कितना भी रियल फील हो रहा होगा, हर चीज रियल फील हो रही है about this body and mind, इतनी रियल कि पूछो मत कि मैं कौन, तो लगता है कि अनरियल है, मैं कौन थोड़ा कॉन्सेप्ट लगने लग जाता है, है ना। इतना सेंसेशंस और माइंड की फ्लक्चुएशन से तिरसठ जन्मों से आइडेंटिटी बनाई हुई है। और तिरसठ जन्म कोई बड़ी बात नहीं, एक सेकंड का खेल है, गेम ऑफ वन सेकंड, तिरसठ जन्म, वन थॉट आए, बस उसमें पूरे तिरसठ जन्म आ गए, quote on quote I, one thought, उसमें पूरे सिक्सटी थ्री बर्थ्स, कुछ भी नहीं है। हाँ, चेंज आसपास भी घूम रहा है और चेंज अंदर भी घूम रहा है, दोनों हो रहा है। आसपास मैनिफेस्टेशन के रूप में है ना, मुझ आत्मा के अंदर से ही तो ये शरीर और ये सेंसेशंस और ये माइंड का जो भी डायलॉग्स और जो भी बोले जा रहे हैं मेरे अंदर से ही तो बाहर आया है ना। तो बाहर भी है और अंदर भी है, दोनों है। पर मैं कौन? तो इसलिए बाबा बोल रहे हैं सोचना नहीं पड़ता। तो ये जो उल्टा भाव में मैं शब्द यूज करते हो ना, तो तभी रिजल्ट में मेहनत ज्यादा और प्राप्ति कम होती है। कितना क्लियर बोल रहे हैं, उल्टे भाव से मैं शब्द यूज करते हो तभी रिजल्ट में मेहनत ज्यादा और प्राप्ति कम होती है। इसलिए कभी भी कहा आपको नाम से बुला रहा है ना, रीनी, मेरे केस में रीनी, पहले चेक कर लो, स्टॉप, जवाब नहीं देना इमीडिएटली। या कोई रीनी समझ के आपसे बात कर रहा है, आप पहले स्टॉप, पॉज, रीनी बनकर जवाब तो नहीं दे रहे हो। आपके केस में जो आपके शरीर का नाम है वो नाम रूप का बनकर जवाब तो नहीं दे रहे हो आप वापस।
या दे रहे हैं? नाम सुना नहीं रीनी, कान खड़े हो जाते हैं, क्यों? <laughs> कान क्यों खड़े होते हैं? <laughs> क्या बोल रहे हैं? होते हम्म। तो क्या करना है? पता नहीं किसका नाम है, मैं तो जानती नहीं हूँ उसको। <laughs> मेरा तो नाम ही नहीं है आत्मा का, नाम ही नहीं है। तो कोई बुला रहा है, पहले चेक, बाबा टाइनी सी पॉइंट हूँ, आपके साथ हूँ, कोई नाम रूप है नहीं, ये पार्ट चल रहा है, पार्ट में जो स्क्रिप्टेड नाम है वो है, पर मेरा ट्रुथ तो शिव शक्ति है, राइट? शिव की शक्ति और कोई नाम नहीं है मेरा। अब उस स्मृति में रहकर आप जवाब दो। हम्म, ये प्रैक्टिस छोटी सी है, पर एटम भी एक छोटा सा होता है, बहुत पावर होता है उसमें। हम्म, अणु भी बहुत छोटा होता है, एकदम छोटा, बहुत पावरफुल। ये प्रैक्टिस में इतना पावर है कि बस कोई बुलाता है मम्मी, सीधा आप देखती बाबा की तरफ, बाबा आप मम्मी हो, आपको बुला रहे हैं, है ना? कोई नाम रूप से बुलाता है, ये नहीं जवाब देगी। कौन जवाब दे रहा है? आत्मा जवाब दे रही है बाबा के साथ कंबाइंड दूसरी आत्मा को। छोटी छोटी अटेंशन है ये, है ना? इट्स एक्सट्रीमली पावरफुल अगर आप कंसिस्टेंटली कर रहे हैं इसको तो, है ना? कंसिस्टेंटली करें इस प्रैक्टिस को। हाँ, पहले सिर्फ बोलते थे मैं शिव शक्ति हूँ, अब इसका रियल पता चला। बिल्कुल शिव शक्ति मतलब कोई नाम नहीं है, कोई कहानी नहीं है आत्मा की, वो बस शिव की लाइट की पुंज, उसकी शक्ति है बस, और कोई अस्तित्व नहीं है उसका।